ये बात किसी भी तरह से मंजूर नहीं है जब प्रस्ल करता ने प्रस्ल उठाया कि कुर्की जबती हुआ है कि नहीं मान ये मुख मंत्री जी जब प्रस्ल करता कुर्की जबती की बात उठाई उन्होंने जबाब नहीं दे पाया जानकारी चाहिए वो जाएगा कोट में और कोट पर इंक्वारी करके सजा देगी आपका ये काम नहीं है आप पूछ रहे हैं जबाब दिया जा रहा है अब आप कहिएगा इसको फिर करेंगे इसका मतलब है संविधान का खुलिया मुलंगण कर रहे हैं मानने मुखमिंती ही अब सुना जाए इस तरह से नहीं चलेगा यह बिलकुब बता दे जहीं से चले उसी प्रेश चलाएंगे आप कौन है जो आप कह रहे हैं कि आज नहीं इसको दूसरे दिन देगे मैं आसन से संबच्छित सबस्तों को करने करने के लिए करिएगा और आपको मालूम है भी हमने क्या का है साथ दिन के अंदर पूरी इंक्वारी करो अभी बीच में जहां जहां दिक्कत हो रही थी SCST की बैठा कोई उसमें हमने क्या दिर्म दिर्देश दिया है और फिर हमने डिपार्टमेंट को का और डिपार्टमेंट के माध्यम से हम लोग पूरी मुस्तैदी से लगे है और कहीं भी कोई क्राइम करेगा उसको किसी को बचाने नहीं देंगे हम लोग और एक बात अच्छ सोन रहे थे इस 상황 इसके बारे में यह नहीं कह सकते हैं कि हो गया आप इसके बादफिर बताई अरे इन अब मानुति अगर यह बात हुई है मैं नश्यट कूछूँ गाज पूछूरूंगा डिपार्टमेंट से आज भी मैं पूछूंगा कि इतना स्तेजी से क्या कोई दिक्क् आज हम कोई दे रहा है कि जो जवाब भी है जब इनको हम authorized किया है आज हम देखेंगे लेकिन क्रिपा करके इन सब चीजों के बारे में ज़्यादा नहीं करिए ये सब करना अच्छी बात नहीं है तो इसलिए हम इतना ही कहेंगे आगरह करेंगे कि जो चीज जिसका अधिकार है और जो चीज जो करना है हाउस में कुछ भी पूछ सकते हैं हाउस में जवाब दिया जाता है लेकिन किसी भी चीज के मामले में वो रिपोर्ट कोर्ट का नहीं है ये स्वरी कोर्ट नहीं है अब इस हाउस का नहीं है रिपोर्ट कोर्ट में जा के हिसाब से ही चलना चाहिए और पहली बार हम देख रहे इतने दिनों से हमको MLM का रूप में रहने का काम मिल यह चौथी बार हमको यहां पर काम करने का मौक़ा मिल रहा है जह पहली बार हम देख रहे ऐसा तो आस तक कभी हुआ और शोड़ करके प्रार्थना करेंगे कि अगर इसके बारे में कोई भ्रह्म है तो फिर बात्षित करेंगे हम और कहीं भी कोई भी डिले है किसी investigation में हम सारे मामलों में आज ही हम मिटिंग बुलाएंगे और आज ही हम कहेंगे किसी चीज़ में कितने में तुम्हारा इन्वेस्टिगेशन में कितना समय लगा है और इन्वेस्टिगेशन सा समय किया जा रहा है कि नहीं किया जा रही सब चीज़ों को जो पूछेंगे अभी मंतरी जीने बता दिया कि इसके बारे जबती कब तक होगा और उसी में एक मामला इन्हों ने जोरा जिसके कारण तीन बार सदन के अंदर सारे विधायकों ने उठकर के हंगामा किये हमने आगरा किया कि विशेशादिकार कमिटी में चल रा उस पर चर्चा नहीं होगी मामला हुआ कि जो आयोजन करता हुद घातन करता का आज तक रेस्टिंग ने हुआ दर्सक दिवा में बैठे लोगों को अंदर भेज के जुड़ा है आपका गुसा जाईज है और संभिधान हमसे ज़्यादा आप जानते हैं इसमें भी दूमत नहीं है हम लोग तो आपसे सीखते हैं आसन तो आपसे क्या जो वरिष्ट लोग है उनसे भी सीखते हैं और सदन चल रही है सबके सहयोग से लेकिन आपके उस जीवे प्लिंस का मामला नयाई के साथ विकास का मामला कानून का राज अस्थापित करने का में बचाते हैं ना फंसाते हैं तो सबंतीन वार हंगामा किया सारे पक्ष और परतिपक्ष के सदस खरह हुए और उनने कहा कि दरसक्द तरगा के बै sometime को आपने जेल भेज दिया जो की ठाना से भी जमानत मिलता है लेकिन आरुजन करता उद्गातन करता पर आपने करवाई नहीं किया जो पदाधिकारी वहां मौजूद था उस पर भी आपने करवाई नहीं किया पूरी मामर नहीं यह यह नहीं आसन को हतोत्साहित अटिमरलाइज करने की सिर्फ बात नहीं हो पारदर्सिता के साथ वबस्ता बने और मुझे हमको तो आप सब लोग मिलके बैठाए हैं मैं तो आपी की भावना को स्थापित कर रहा हूं कि कोई भी गलत करेंगे कानून के सा ख्यलबार करेंगे विधायका को कमजोर करना चाहेंगे अब परसासनी करा जगता फैलाना चाहेंगे जो मुखमंत्री कतर नहीं होने देंगी और आपकी अच्छी बात है हम चाहते हैं कि पूरी मामला को आप मेरता से अपने स्थर से देखबाल है यह तो दुरुभाग है क कि मेरे छेट से जुड़ा है और आप खुद कहीं बार कहें हैं कि विधायका पूरे विहार का कहीं कि भी प्रस्न को कहीं कि भी विवस्ता को देख सकता है उन्होंने पूछा कि कुर्की जबती अभी तक नहीं हुए आपने अभी बोला कि साट दिन के अंदर नहीं करेगा तो कारवाई करेंगे साट दिन से उपर हो गया मामला छेतर जाते हैं मानिय मुखवंतिर जी यह सम्मान आप लोगों नहीं दिया जाते हैं लोग कोश्टन ख़रा कर देता है पूछता है आप इतने बड़े आसन पर बैठा करके और मैं एक दारोगा का एक ठाना प्रवारी का एक दियस्पी की भी बात को नहीं रख पाता हूँ विधायका का कई प्रस निस पर उठा है आप लोगों की बैठेक में मामला उठा है जैसे आप कहें सदन चलाना उसी तरह से सदन चलेगी लेकिन सरकार के संदक्षन में सरकार के नीती के हित में ही हम लोग ये ना बना रहे हैं मानिया मुकमंत्री इसमें कोई कन्फिजन नहीं होना चीए अगर इस हाउस में कोई बात आया और आपने हाउस में कमीटी में वो बना दिया है वो कमीटी एक एक चीज़ को देख करके अपना रेकुमेंडेशन देगी और निश्चीत रुप से जबाद कम मुक्मंतरी जी देखेंगे मुक्मंतरी जी अब अभनाविच में बरावर बोलिए गा बात नहीं सुनिएर गा तब कभी कुछ बोलेंगे ही नहीं हम आपको एक बात कर रहा अगर कोई इसू हुआ है जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं और उसको लेकर के कमीटी बन गई आपने उसको इसको आपने दे दिया उसमें विशेशाधिकार समीती को अब विशेशाधिकार समीती एक एक शीज़ को देखने के बाद अपनी राय व्यक्त करेगी और जब अपनी यह कहा है fact क्या है उसको हम जरूर दिखवाएगे एक बात हम जरूर कहेंगे लेकिर हाउस का काम है वो कहेंगा recommend करेगा उसके बाद उसको फिर से दुखवाएंगे हम और दिखवा करके जो कुछ भी पैसली चीज होगा उस चीज को सामने लाए जाएगा इसके लिए अब क कोई जिंता मत करिए हम लोग ऐसा ने और हम तो चाहते ही हम सब दिन बोलते हैं कि हाउस में जिन लोगों को जो उचित लगे वो प्रस्त उठाइए इस बात को रखिए जब आप दिया जाता है तो उसाब चीज तो किया ही जाएगा इसमें कोई शक ने लेकिन इस चीज को अक करेंगे आपसे